नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar। Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है। स्वराज में इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है किसानों के लिए अति आवश्यक रासायनिक खाद से। आप दर्शकों को लिए मैं बता दूं कि अभी जो आप लोगों ने देखा होगा कि बिहार में खाद की किल्लत की बात बताई जा रही है। बहुत जगह पर आपने देखा होगा जहां पर खाद वितरित किए जा रहे हैं वहां पर लंबी लंबी कतारें लगी है। और आपने ये भी देखा होगा कि कुछ किसान ऐसे भी हैं जिन्हें खाद मिला है और खेत में वो अपने खेत में छींट कर फसल उनके लहलहा रहे हैं। बहुत सारी समस्या है किसानों के स्तर पर, अपनी समस्या बता रहे हैं लोग। जो विक्रेता हैं, खासकर खुदरा विक्रेता, वो अपनी समस्या बता रहे हैं। जो जो होलसेलर हैं वो भी अपनी समस्या बता रहे हैं और सभी लोग समस्या बता रहे हैं। और किसान जो आखिरी जहां पर तक खाद पहुंचना है वो भी बड़ी समस्या से जूझ रहे हैं। ऐसा माहौल दिखने को मिल रहा है। लेकिन देखिए, मैं आपको बता दूं, चौपाल में जो खबर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, यह खबर देखकर आप चौंक जाएंगे कि सरकार के द्वारा बड़े ही निष्पक्ष तरीके से और बड़े ही पारदर्शी तरीके से खाद वितरण की प्रक्रिया चल रही है। जो जितनी जरूरत है खाद की, लगभग उतनी जरूरत को पूरा किया जा रहा है। उसमें कई प्रकार हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि एक, एक तो पर पहले वाला खाद जो था वो बोरा में मिल रहा है और साथ ही साथ नैनो यूरिया छोटा बोतल में भी आपको खाद सब मिल रहे हैं। यूरिया का विशेषकर नैनो यूरिया आ गया है। तो इन सब चीज़ों को लेकर देखिए, मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो माहौल आपने देखा है, जिस तरह की किल्लत की बात आप सुन रहे हैं, जिस तरह की परेशानी आप झेल रहे हैं, मैं आपको अपने स्तर से बताना चाहूँगा इस Chaupal Samachar में ग्राउंड की रिपोर्टिंग प्राप्त करने के बाद मुझे ऐसा जो जो मैं जानकारी बता रहा हूं कि आपको बड़े चौंकाने वाला है। कि ऐसा लग रहा है कि इस तरह की पारदर्शी और बेहतर प्रक्रिया के साथ जो सरकार खाद वितरित कर रही है, उसमें अगर कहीं से भी समस्या देखने को मिल रहा है तो यह एक प्रोपेगेंडा हो सकता है। मैं आपको कहना चाहूंगा प्रोपेगेंडा हो सकता है। ये एक ऐसी एक जो माहौल बनाया जा रहा है जिस तरह से लोगों को परेशान परेशानी हो, लोग ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा खाद को खरीद कर अपने घर में स्टॉक कर लें। मुझे ऐसा लग रहा है, मैं व्यक्तिगत विचार आपको देना चाहता हूं, चूंकि आप लोग अभी समाज से जुड़े हुए हैं और आपको भी पता है कि समाज की स्थिति क्या है, लेकिन मैं आपको जरूर कहूंगा कि अपने स्तर से उस पर जांचें परखें। ऐसा नहीं कि कोई किसी ने कुछ कह दिया और आप सुन लें, उसी से आप आ, आ, जो है सो अपने स्तर से एक्ट करने लगे, आप खाद को जमा करने लगे, खरीदने लगे, ज़्यादा कीमत में खरीदने लगे, दौड़ बढ़ा करने लगे, उसको पैरवी करने लगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं आपको बता दूं, उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता दूं कि कंपनी से जब भी कोई खाद का एक बोरा जब वहां से चलता है तो उसकी पूरी रिपोर्ट, पूरी प्लानिंग पारदर्शी तरीके से सामने आ जाती है। किसको कितना आवंटन मिला है, किसको किस होलसेलर को आवंटन मिला है, होलसेलर के साथ रिटेलर को कितना आवंटन मिला है, उसको कितने पैसे देने हैं, खासकर अकाउंट में उसका आना है, पैसा, पैसा ट्रांजैक्शन होता है।
जीएसटी का बिल बनाया जाता है। एक बोरा खाद कहीं से कोई गड़बड़ नहीं कर सकता है। और और इसके बीच में मैं दर्शकों को बता दूं कि ये जो खाद के जो वितरण की प्रक्रिया है, आप सभी दर्शक भी अपने अपने स्तर से जांचें, परखें और कहीं और दिक्कत हो तो कमेंट भी करें। और इसको लेकर इसको लेकर Chaupal Samachar की टीम अभी लगातार काम कर रही है। मैं आपको बता दूं, मुजफ्फरपुर जिला में मुजफ्फरपुर जिला में जो अभी जिला कृषि पदाधिकारी हैं उनसे भी हमारी बात हुई है, जो और और कई लोगों से हमारी जो बात हुई है उसमें यही जानकारी मिल रही है कि सभी जगह व्यवस्था बेहतर है और किसानों को भी ये बात महसूस करना पड़ेगा, तभी जाकर उन्हें बेहतरी का एहसास होगा। आज तो किसान जिस स्तर से परेशानी महसूस कर रहे हैं, मैं भी ग्राउंड पर देख रहा हूं। मैं आपको पहले कहूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से लोग शेयर करें और बड़े ही आराम से, बड़े ही शांति से अपने आप को जब आप व्यवस्थित कर लेंगे ना, तो सारी चीज़ की समस्या निकल जाएगी। जैसे मैं उदाहरण के तौर पर आपको बता दूं, जैसे कि आज 9 फरवरी 2022 है, आप सभी दर्शकों को जानकारी है। 9 फरवरी 2022 को देखिए मुजफ्फरपुर जिला में खाद जो आवन जो आया है उसकी पहले से जानकारी यहाँ पर सार्वजनिक की गई है। आप इसे Chaupal Samachar में देखकर समझ सकते हैं कि किस तरह पारदर्शी प्रक्रिया है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर जिला जो उदाहरण नहीं है, पक्का मैं रिपोर्ट आपको बता रहा हूं जो कि जिला कृषि जिला कृषि पदाधिकारी मुजफ्फरपुर के द्वारा जारी किया गया है। कार्यालय आदेश संख्या अंठावन दिनांक नौ दो दो हजार बाईस, इसमें बताया गया है कि मुजफ्फरपुर जिला सीएफसीएल कंपनी द्वारा दिनांक नौ दो बाईस को नारायणपुर अनंत रैंक रै, जो जो नारायणपुर अनंत जो जहां पर रैक पॉइंट होता है, रैक बिंदु से यूरिया कुल 1660.5 मैट्रिक टन, मतलब सिक्स, जो, जो 1660.5 मैट्रिक टन उर्वरक जिले को प्राप्त होने की सूचना है, जिसे विक्रेता को निम्न प्रकार आवंटित किया गया है। मैं आप दर्शकों को बता दूं कि जो सूचना यहां पर आ रही है इसमें थोक विक्रेता को कितना आवंटित किया गया है वो भी यहां पर दर्शाया गया है। मैं एक दो उदाहरण के तौर पर पढ़कर बता दूं कि messrs Anil trade, trade, trading company को 27 मीट्रिक टन दिया गया है, मेसर्स अशोक ग्रीन एजेंसी को दो सौ संतानवे पॉइंट जीरो जीरो मीट्रिक टन यहां पर दिया गया है, मेसर्स अशोक टायर एजेंसी को यहां पर 648 मीट्रिक टन यहां पर दिया गया है और मेसर्स चिराग एजेंसी को 45 मीट्रिक टन यहां पर दिया गया है, मेसर्स जनता खाद भंडार को 45 मीट्रिक टन दिया गया है, मेसर्स महावीर कृषि केंद्र को 45 मीट्रिक टन दिया गया है, मेसर्स ओम ट्रेडर्स को तीन सौ उनहत्तर, three hundred sixty nine metric ton दिया गया है, मेसर्स श्री इंटर जो इंटरप्राइजेज मेसर्स श्री इंटरप्राइजेज है इन्हें 139.5 मीट्रिक टन दिया गया है और यहाँ पर मेसर्स दुर्गा खाद बीज बीज भंडार है इन्हें 45 मीट्रिक टन दिया गया है। टोटल जो है वो 1660.5 मीट्रिक टन है जो इनको वितरित किया गया है। मैं दर्शकों को बता दूं कि जो सूचना है इसके आधार पर जो जो भी, भी आप थोक विक्रेता हैं उनके पास ये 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 सामान उपलब्ध कराया गया है और ये 9 फरवरी आज की सूचना है। तो मैं आपको बता इसी तरह से सारी ट्रांसपेरेंट प्रक्रिया है। और इतनी ही बात नहीं है, ये जो सारी सूचनाएं हैं इसके साथ साथ जितने भी जितने भी थोक विक्रेता हैं और उनके माध्यम से जो रिटेलर को दिया जा रहा है ना, उसकी लिस्ट भी यहाँ पर उपलब्ध है। अगर कोई कहता है रिटेलर के हमारे पास खाद नहीं है, तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर खाद को लेकर जो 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 लिस्ट यहाँ पर जारी किया गया है वो स्टॉक उनके पास उपलब्ध होगा और अगर किसानों को वो खाद नहीं देते हैं तो उन पर सीधे सीधे कार्रवाई हो जाएगी। वो जानकारी मैं आपको यहां से उपलब्ध करा रहा हूं कि अशोक ट्रेडर्स के माध्यम से जो गया है ये औराई प्रखंड में यहाँ पर इतने लोगों के पास गया है, जिसमें कि अंजलि इंटरप्राइजेज है, चौधरी चौधरी खाद भंडार है, ओम ट्रेडर्स है, बजरंग ट्रेडर्स है, कि यह किसान किसान खाद बीज भंडार है। इस तरह से यहाँ पर इतने इतने मीट्रिक टन जो है इस सबको अलॉट किया गया है और उन लोगों को मिला है, चाहे औराई की बात की जाए, चाहे बोछा की बात की जाए, चाहे बंदरा की बात की जाए, और और यहाँ पर यहाँ पर गाय घाट की बात यहाँ पर की जाए तो कटरा में यहाँ पर कितना लोगों को उपलब्ध है उसको देखा जाए, कुढ़न्नी में देखा जाए और इस तरह से मीनापुर में देखा जाए और और मोतीपुर की बात यहाँ पर है, वहाँ पर खाद उपलब्ध है, मुसहरी में है, पारू में है, साहेबगंज में खाद उपलब्ध है, यहाँ पर सकरा में खाद उपलब्ध है, सरैया में खाद उपलब्ध है। तो इस तरह से सारे जगह पर खाद की प्रक्रिया, खाद की जो जो यहाँ पर जो भेजा जा रहा है वो सारी सारी खाद और सारे खाद और और जो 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 जो, जो यहाँ पर जो रिटेलर हैं उनके पास ये सारे खाद यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है। उपरोक्त थोक जो उर्वरक विक्रेता का आवंटित उर्वरक की मात्रा का प्रखंडवार कृषि योग्य भूमि एवं फसल आच्छादन के आधार पर समानुपातिक रूप से आवंटित किया जाता है। थोक उर्वरक विक्रेता उक्त उप उपावंटित मात्रा से कम से कम 10 प्रतिशत अपने भंडार में सुरक्षित रखेंगे तथा कुल मात्रा का कम से कम 15 प्रतिशत पैक्सों को भी उर्वरक उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये इस लेटर में बताया गया है कि उन सब चीजों को आवंटित किया गया है और और ये जो ये जो आवंटन जिनको जो, जो जिनको मिला है अब उनको खाद उपलब्ध हो जाएगा। ये चूंकि लेटर है, मैं आपको बता दूं इस तरह के जो जो ये जो लेटर आ गया है सामने में, तो अब इसी तरह से खाद उपलब्ध हो जाएगा। और और ये जो सारी जानकारी है मैं आपको दर्शकों के लिए इसीलिए बता रहा हूं कि आप सभी लोग इस तरह जो माहौल बन रहा है, खाद नहीं है, खाद नहीं है, हम लोग खाद खरीद लें, सबको जमा कर लें, किसी तरह से हम अपने फसल को बचा लें, इस तरह का माहौल नहीं रहे। आप सभी बेहतर तरीके से खेती खेती करना, आप लोगों का जो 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 जिस तरह से आप लोग खेती कर रहे हैं बहुत ही बेहतर कर रहे हैं, तो आप लोग बेहतर तरीके से करें। लेकिन लेकिन मैं आपको कहूँगा कि इस खाद वाले प्रोपेगेंडा से बाहर निकलें, बाहर निकले खाद वाले प्रोपेगेंडा से। अगर कहीं से भी कोई दिक्कत होती है, अधिकारी पदाधिकारियों का नंबर है, आप उन्हें सूचित करें, उन्हें वो बताएंगे कि आवंटन कहां पर है, किसके पास खाद उपलब्ध है, और आपको खाद की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी और वो भी सरकार के द्वारा निर्धारित किए गए दर पर की जाएगी। कहीं से भी ब्लैक से या इधर उधर से लेने की जरूरत नहीं है। अगर कोई दिक्कत होती है, Chaupal Samachar भी आपके साथ है और हर समय किसानों के लिए, समाज हित के लिए हम लोग काम करते हैं। आप लोग भी जरूर ऐसा ही सोचते होंगे कि सभी लोग बेहतर मिलकर बेहतर काम करें, तो आप लोगों के साथ हर समय Chaupal Samachar है। अगर कोई समस्या होती है तो आप हमें सूचित करें, हम आपके द्वारा बताए गए जानकारी पर, आपके सूचनाओं पर जो भी आवश्यक जानकारी होगी देश दुनिया तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे और हमें आशा है कि सब लोग मिलकर बेहतर समाज बनाएंगे।
किसानों के लिए विशेषकर आपका फसल बेहतर हो, क्योंकि फसल जो है वो बहुत ही ज़रूरी है हम सभी के जीवन के लिए। तो इसके लिए हम सभी लोग मिलकर काम करते हैं और कहीं से भी आपको संशय नहीं होना चाहिए। हमें आशा है कि जो भी अधिकारी, पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, सब लोग मिलकर किसानों की मदद करें और खाद की किल्लत की समस्या और ये जो प्रोपेगेंडा जो तैयार जो जो अभी फैलाया जा रहा है, इस चीज़ों से लोग बाहर निकलें, बेहतर बने, बेहतर पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से लोग शेयर करिए कि वो किसान जो समस्या से जूझ रहे हैं उन्हें मदद मिल सके, उन्हें जानकारी मिल सके और वो भी अपने स्तर से सही दर पर खाद प्राप्त कर अपने खेत को लहलहा कर जो जो फसल में छींट कर या फसल में अपनी खाद की मात्रा उपलब्ध कराकर जो है उनका फसल बेहतर हो सके। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए ऐसी खबर को लेकर हम लोग आते रहेंगे शासा के साथ। धन्यवाद।